Hello India, welcome to Indian AI production. Computer vision using deep learning, beginner to professional hands on Python course in Hindi के TensorFlow tutorial 2.0 में आज हम स्टडी करने वाले हैं, आज हम प्रैक्टिकल करने वाले हैं TensorFlow dot math function में TensorFlow dot subtract function के बारे में। तो ये पार्ट नंबर 8.2 है। दोस्तों लास्ट Tutorial में हमने देखा था कि हम किस तरीके से TensorFlow मैथमेटिकल मॉडल का इस्तेमाल करके हम एडिशन कर सकते हैं। तो उसी तरीके से हम आप क्या करेंगे, आज के इस वीडियो में हम सब्सट्रैक्शन करने वाले हैं। तो आपने 8.1 पार्ट नहीं देखा होगा तो मैं आपको रिक्वेस्ट करना चाहूंगा वो आप पार्ट देख लो, ताकि आज का पार्ट देखने में आपको मजा आए, मतलब आपको समझ में आएगा। तो लास्ट पार्ट में हमने देखा था कि भाई how to add, how to do addition of tensor, list, tuple, scalar, place holder, matrix, right. तो इस तरीके के डिफरेंट डिफरेंट हमें काम करना है, नमपाई अरे है, तो उनकी एडिशन हम किस तरीके से कर सकते हैं ये मैंने आपको पूरा डिटेल में बताया था इसी वीडियो को रेफरेंस करके, क्योंकि आज की इस वीडियो में मेन मैक्सिमम जो चीज है वो सेम कॉपी पेस्ट होने वाले है, बस यहाँ पर एक function अलग रहेगा, उसमें एडिशन function था, इसमें subtraction function था। तो ये वीडियो आप देख लो ताकि आज का वीडियो देखने में आपको बहुत बहुत मजा आएगा। तो आज का हमारा वीडियो क्या है, आज का हमारा वीडियो ये है कि how to do subtraction और subtract tensor in a TensorFlow. Basically हमने ये जो subtraction का काम है ये NumPy अरे में हमने किया था, आपने वो tutorial नहीं देखा होगा तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएंगी, आप NumPy की जो प्लेलिस्ट है उसको आप एक्सेस कर सकते हो। जब हम बात करते हैं subtraction की इन TensorFlow में, तो हमारे पास एक सिंपल सा function है जिसका नाम है tf.subtract। क्या नाम है उसका? tf.subtract। जैसे हमारे पास tf.add function था उसी तरीके से tf.subtract function है। ये भी काम क्या करता है, ये भी सेम काम करता है, do element wise subtraction. Element wise subtraction करता है लाइक एडिशन, बट एडिशन में एडिशन होती थी और यहाँ पर subtraction होगा, एज सिंपल। यहाँ पर भी आप डिफरेंट डिफरेंट डेटा टाइप्स दे सकते हो, लाइक लिस्ट दे सकते हो आप, टपल दे सकते हो और स्केलर वैल्यू दे सकते हो। इसी तरीके से आप TensorFlow का वेरिएबल है, कॉन्स्टेंट है, प्लेस होल्डर है, स्पार्स मैट्रिक्स है, तो इनको भी आप इस्तेमाल कर सकते हो। और यहाँ पर जितने भी वेरिएबल्स है उसका परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन करके आप आपके काम को अंजाम दे सकते हो। जैसे कि हमने एडिशन में ऐड function का इस्तेमाल करके आप मल्टीपल tensor को ऐड कर सकते हो, इसी तरीके से यहाँ पर भी tf.subtract इस function के अलावा आप जो आपके पास दो वेरिएबल है TensorFlow में कम से कम दो वेरिएबल में से एक वेरिएबल TensorFlow tensor होना चाहिए, तब आप माइनस इस ऑपरेटर का इस्तेमाल करके दो tensor या one tensor and one list को एडिशन करके आप लास्ट में tensor को हासिल कर सकते हो। तो ये हो गई थियोरेटिकल बात, अभी हम तो प्रैक्टिकल करेंगे। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको तो इंपोर्ट करना है TensorFlow को एज अ TF करके और दूसरा NumPy को एज अ NP करके।
अब हम बात करेंगे स्केलर सब्सट्रैक्शन के बारे में। आपके पास दो वैल्यू है, दो स्केलर वैल्यू है, जैसे कि a इक्वल्स टू टेन है एंड b इक्वल्स टू ट्वेंटी है। आपको डिस्क्लेमर यही देना चाहूंगा, यहाँ पर जो Tutorial में आपको वेरिएबल जो आपको कोड दिख रहा है वो TensorFlow dot add जो 8.1 Tutorial था उसी को मैंने कॉपी पेस्ट किया है, बस वो आपको ऐड के जगह पर मैंने सबट्रैक्ट लगा दिया है, बाकी कुछ नहीं, क्योंकि काम सेम होने वाला है और यहाँ पर हमें टाइम भी सेव करना है। पिछला Tutorial अराउंड मोर देन 20 टू 24 मिनट का हो गया था, तो इसको हम कम कर सकते हैं क्योंकि सिंपल है, सिंपल समझ में आता है यार, तो कोई बात नहीं, इसलिए हम ज़्यादा काम नहीं करेंगे। तो यहाँ पर अभी हमारे पास ए और बी वैल्यू है, अब इसकी हमें एडिशन नहीं करनी है, हमें सब्सट्रैक्शन करना है। तो हमारे पास कौन सा function है, याद करो, function का नाम क्या है, बोलो, TensorFlow, टी एफ डॉट क्या है, टी एफ डॉट एकदम सही, सब सबट्रैक्ट सबट्रैक्ट सबट्रैक्ट, यहाँ पर स्पेलिंग मिस्टेक हो गई, सब सब अरे सब भाई सब सबट्रैक्ट, मेरे को स्पेलिंग राइट। तो यहाँ पर अभी आ चुका है सबट्रैक्ट। अब इसको हम क्या क्या आर्गुमेंट दे सकते हैं, तो यहाँ पर आप देख सकते हो इसको हमें देना है एक्स वाई और उसके बाद नेम, मतलब हमारे tensor का नाम। यहाँ पर भी आप कौन से डेटा टाइप दे सकते हो, यहाँ पर आप जानकारी ले सकते हो। ओके, तो यहाँ पर भी हम क्या करेंगे, ए कॉमा बी करेंगे, ए कॉमा बी। तो यहाँ पर क्या होगा, ए मतलब टेन वैल्यू, टेन माइनस टू होगा, माइनस ट्वेंटी होगा, टेन माइनस ट्वेंटी वैल्यू मिलेगी, राइट। पहले में से, पहले में से दूसरी वैल्यू माइनस हो जाती है, तो हमें वैल्यू क्या मिलेंगी, हमें माइनस टेन मिलेगा, क्योंकि माइनस ट्वेंटी और ये प्लस टेन है, तो हमें वैल्यू क्या मिलेंगी, माइनस टेन वैल्यू मिलेंगे। तो चलो यार इसको एग्जीक्यूट करते हैं और, और देखते हैं आउटपुट में क्या होता है। तो यहाँ पर आप देखते हो हमें यहाँ पर भी tensor ही मिलेगा, उसके बाद शेप यहाँ पर तो मिलेगा नहीं क्योंकि हमारे पास स्केलर वैल्यू है और इंटीजर वैल्यू मिलेंगी। और उसके बाद नमपाई में हमें देखो यहाँ पर माइनस टेन वैल्यू मिली, ध्यान रखना है माइनस टेन। तो जब एडिशन करते थे तो हमारे पास आगे पीछे कोई भी वेरिएबल ले लो कोई दिक्कत नहीं थी, बट जब हम सब्सट्रैक्शन करेंगे तो यहाँ पर आपको ध्यान रखना है, सीक्वेंस ध्यान रखना है, कौन सा वेरिएबल आगे लेना है और कौन सा वेरिएबल पीछे लेना है, सेकंड प्लेस पे लेना है, राइट। तो अब हम बात करते हैं नेक्स्ट लिस्ट के बारे में। तो हमारे पास दो लिस्ट है भाई, और दोनों लिस्ट का हमें क्या करना है, सब्सट्रैक्शन करना है। तो मान लो यहाँ पर हम TensorFlow डॉट ऐड था function हमारा, तो यहाँ पर लेंगे S U B subtract, S U B subtract. तो ये function का इस्तेमाल करेंगे और उसको एग्जीक्यूट करेंगे तो देखो हमें आउटपुट क्या मिलेगा, L one minus L two, तो आउटपुट क्या मिलेगा, वन माइनस फाइव माइनस फोर मिलेगा, टू माइनस सिक्स माइनस फोर मिलेगा, थ्री माइनस सेवन माइनस थ्री मिलेंगे, फोर माइनस एट माइनस एट मिलेंगी। तो हमें सारे के सारे वैल्यू माइनस में मिलेंगी, यहाँ पर आप देखते हो, राइट, मिली वैल्यू। ओके, मैंने थ्री माइनस सेवन क्या बोला था, थ्री बोला था, सॉरी ये माइनस फोर रहता है। तो इस तरीके से आपको वैल्यू मिलेंगी माइनस। अब देखो हम इसकी प्लेस चेंज करेंगे, L two minus L one करेंगे तो हमें सारे के सारे वैल्यू पॉजिटिव में मिलेंगे, यहाँ पर आप देख सकते हो। तो इतना इंपैक्ट पड़ेगा, आपको ध्यान रखना है कौन सा वेरिएबल आगे लेना है और कौन सा वेरिएबल पीछे लेना है। अब हम बात करते हैं कि भाई हमारे पास दो टपल है तो क्या उसकी हम सब्सट्रैक्शन कर सकते हैं? बिल्कुल हम कर सकते हैं। सबट्रैक्ट, सबट्रैक्ट, स्पेलिंग को ध्यान रखना है, टी एफ डॉट सबट्रैक्ट। तो यहाँ पर भी आप देख सकते हो हम दो tensor की सब्सट्रैक्शन कर सकते हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं कि भाई हमारे पास एक लिस्ट और दूसरा स्केलर है, या एक टपल या दूसरा स्केलर है, या एक लिस्ट और एक टपल है, तो हम सब्सट्रैक्शन कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हो tf.subtract, यहाँ पर आपको वैल्यू मिल जाएंगी वन माइनस टेन, हमें वैल्यू मिलेंगी minus nine, two minus ten हमें मिली वैल्यू माइनस एट। तो इस तरीके से एलिमेंट वाइज सब्सट्रैक्शन होता है, राइट। नेक्स्ट हम बात करते हैं subtract, subtraction of two list और two tuple with a different size different shape. ये काम हमने एडिशन में भी किया था, लेकिन हम एडिशन नहीं कर पाए थे, तो क्या हम सब्सट्रैक्शन कर पाएंगे? तो चलो यार T F dot A subtract function लेते हैं और करके देखते क्या होता है। तो यहाँ पर भी हमें एरर मिला है। एरर क्या बोलता है? एरर यहाँ पर बोल रहा है incompatible shape four versus two. Obviously मैंने आपको पहले ही बता दिया है कि भाई दोनों वेरिएबल का शेप सेम होना चाहिए। यहाँ पर आप देखते हो दोनों वेरिएबल का शेप डिफरेंट है, राइट। या कम से कम इस वेरिएबल का शेप कुछ भी रहे, लेकिन सेकंड वेरिएबल में सिंगल आइटम होना चाहिए। जैसे कि यहाँ पर मैं फाइव लूंगा तभी ये एडिशन कर पाएंगा। जैसे कि मैं छह को काट देता हूँ और इसको एग्जीक्यूट करता हूँ तो देखो एडिशन हो सॉरी सब्सट्रैक्शन हो चुका कि नहीं, यहाँ पर सब्सट्रैक्शन हो चुका है। तो यहाँ पर सिंगल एलिमेंट होना चाहिए या सेम साइज होनी चाहिए दोनों वेरिएबल की, राइट। तो हमने आपको बता दिया कि भाई किस तरीके से सब्सट्रैक्शन करना है। ओके, नेक्स्ट अभी हम बात करते हैं सब्सट्रैक्ट टू नमपाई अरे। तो क्या हम दो नमपाई अरे को सब्सट्रैक्ट कर सकते हैं? बिल्कुल एडिशन कर सकते हैं, तो सब्सट्रैक्शन क्यों नहीं कर सकते? तो यहाँ पर आप देख सकते हो हमारे पास सब्सट्रैक्शन भी हो चुका है, राइट। नेक्स्ट हम बात करते हैं कि भाई हम स्केलर है हमारे पास और एक नमपाई अरे, तो हम क्या सब्सट्रैक्शन कर सकते हैं? बिल्कुल ये भी हम काम कर सकते हैं, एज सिंपल जो हमने एडिशन में किया था। नेक्स्ट यहाँ पर हम बोलेंगे कि भाई सिंगल एलिमेंट है एक नमपाई अरे में और एक नमपाई अरे में मल्टीपल एलिमेंट है, तो क्या हम एडिशन या सॉरी सब्सट्रैक्शन कर सकते हैं? बिल्कुल एडिशन कर सकते हो, सब्सट्रैक्शन हम कर सकते हैं। ओके, तो यहाँ तक तो हो गया भाई Python हमारे पास नमपाई Python वेरिएबल थे और नमपाई वेरिएबल थे, बेसिकली डेटा टाइप था। अब हम बात करते हैं TensorFlow के बारे में। TensorFlow में TensorFlow एक कांस्टेंट वेरिएबल है, कांस्टेंट tensor है, तो क्या दोनों tensor को हम सब्सट्रैक्ट कर सकते हैं? बिल्कुल। तो चलो यहाँ पर हम देखते हैं। तो यहाँ पर आप देखें तो हम उसको भी सब्सट्रैक्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं भाई हमारे पास एक कांस्टेंट है और दूसरा स्केलर वैल्यू है, तो क्या इनको सब्सट्रैक्ट कर सकते हैं? बिल्कुल हम सब्सट्रैक्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट हम दो हमारे पास TensorFlow वेरिएबल है, तो क्या इन दोनों को हम सब्सट्रैक्ट कर सकते हैं? बिल्कुल हम उनको सब्सट्रैक्ट कर सकते हैं, यहाँ पर आप देख सकते हो। नेक्स्ट हम देखते हैं कि भाई हमारे पास एक TensorFlow वेरिएबल है और दूसरी एक स्केलर वैल्यू है, तो क्या इनको हम सब्सट्रैक्ट कर सकते हैं? तो बिल्कुल उनको हम सब्सट्रैक्ट कर सकते हैं, <laughs> राइट। और आपको ये प्लेस आगे पीछे करना है, तो मैं क्या करूंगा, a माइनस TensorFlow वेरिएबल, तो ये सब्सट्रैक्ट होता है कि नहीं होता, चलो ये मैं करके देखता हूँ, मैंने भी करके नहीं देखा है, तो ये भी होता है, बस आपको यहाँ पर वैल्यू माइनस नहीं मिलेंगे, यहाँ पर पॉजिटिव वैल्यू मिलेंगे, राइट। तो ये भी आप काम करके देख सकते हो। बहुत सारे परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन है, मैंने भी बहुत सारे ट्राई नहीं किए हैं, राइट। नेक्स्ट हम बात करते हैं subtract two NumPy array with different shape. मान लो अभी हमारे पास इस शेप का नमपाई अरे है, तो चलो इसको एग्जीक्यूट करते हैं।
इस शेप का हमारे पास नमपाई अरे है, तो इसको भी एग्जीक्यूट करते हैं और देखते भाई इन दोनों को सब्सट्रैक्ट करके। तो यहाँ पर हम लेंगे tf dot sub sub subtract, right. ध्यान रखना यहाँ पर क्या वेरिएबल है, यहाँ पर हमारे पास टोटल सिक्स एलिमेंट है, इसमें भी सिक्स एलिमेंट है, बस थोड़ा सा शेप इस तरीके का है और ये भी शेप इस तरीके का है। तो हम एडिशन कर पाए थे, तो एडिशन में हमें ये शेप मिला था, राइट, ये शेप का हमें टेंसर मिला था। तो बेसिकली आपको सब्सट्रैक्शन में भी सेम साइज का ही आपको टेंसर मिलेगा, राइट। तो चलो इसको एग्जीक्यूट करके देखते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो सेम साइज का हमें टेंसर मिल चुका है और हमारे यहाँ पर सब्सट्रैक्शन हो चुकी है, राइट। तो ये हमारा आउटपुट है। तो इस तरीके से भी आप सब्सट्रैक्शन कर सकते हो, राइट। और यहाँ पर आपको शेप चाहिए, बेसिकली आपको ये शेप चाहिए, ये शेप आपको चाहिए, तो आप क्या कर सकते हो, और लिस्ट में भी चाहिए शेप आपको, तो आप यहाँ पर सब्सट्रैक्ट लिखो, सब सब्ट्रैक्ट सब्सट्रैक्ट सब सब्ट्रैक्ट सब्सट्रैक्ट नहीं, सब सब्ट्रैक्ट, ओके। तो आपको सब्ट्रैक्ट में जाना है, डॉट शेप लेना है और शेप को आपको एज ए लिस्ट करके लेना है, तो आपको आउटपुट लिस्ट में मिल जाता है, राइट। तो दोस्तों इस तरीके से हमने देखा कि हम सब्सट्रैक्ट फंक्शन का इस्तेमाल करके हम डिफरेंट डिफरेंट Python के, नमपाई के और TensorFlow के वेरिएबल्स, टेंसर को इस्तेमाल करके हम सब्सट्रैक्शन कर सकते हैं। तो यहाँ पर हमारे पास ढेर सारे परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन बन जाते हैं, इसका इस्तेमाल करके आप आपके काम को अंजाम दे सकते हो, राइट। तो इस ट्यूटोरियल में जो भी मैंने कोड आपको बताया बताया है वो सारा का सारा कोड आपको डाउनलोड करने के लिए मिलेगा। जस्ट आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाना है, वहाँ पर आपको हमारे वेबसाइट की लिंक मिलेंगी और वहाँ से आप ये कोड को डाउनलोड कर सकते हो, राइट। और इसी तरह के इंटरेस्टिंग ट्यूटोरियल आपको देखने, एडिशन हो गया, सब्सट्रैक्शन हो गया, अभी मल्टीप्लिकेशन, डिवीजन, पावर, एक्सपोनेंशियल, ढेर सारे फंक्शन बाकी है, इसके ऊपर भी हम स्पेशल स्पेशल ट्यूटोरियल बना रहे हैं। तो उसकी आपको प्लेलिस्ट है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको प्लेलिस्ट को एक्सेस करना पड़ेगा और लेटेस्ट वीडियो के लिए आपको नोटिफिकेशन चाहिए तो आपको क्या करना है ये आपको पता है। तो चलो दोस्तों इस ट्यूटोरियल को हम ये पे एंड करते हैं और आपके कोई भी सजेशन होंगे तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हो। मुझसे कोई फंक्शन छूटा होगा तो वो फंक्शन का आप नाम बता सकते हो, उसके ऊपर मैं स्पेशल ट्यूटोरियल बना दूंगा। तो चलो दोस्तों मिलेंगे हम नेक्स्ट ट्यूटोरियल में, तब तक के लिए सीखते सिखाते कुछ इंप्लीमेंट करते रहो। धन्यवाद।